आज हम बनाएंगे चावल का टेस्टी नाश्टा इसके लिए एक कुटोरी कनी लेंगे चावल की इन्हें मिक्सी में अच्छी तरह पीस कर उसका आटा बनाएंगे इस आटे में टालने के लिए जीरा, अजवैन, नमक और एक कुटोरी हरी मतर लेंगे फिर मिक्सी के अंदर हम दो तिन मिर्चे हरी मिर्च की, हरी मिर्च, हरी मतर, हरी मतर, अजवैन और जीरा डाल कर अच्छी तरह से उसे मिक्स करेंगे और इस मिक्सचर को एक कुटोरी में निकाल लेंगे इस मिक्सचर के अंदर हम चावल के आटे के इस मिक्सचर को चावल के आटे में डाल कर हम थोड़ा सा दूद भी इसके अंदर डालेंगे और एक चमच घी डाल कर इसे अच्छी तरह से हलका हलका नरम नरम गूंद लेंगे नमक आप इसके अन्दर अपने स्वात के अनुसार डाल सकते हैं इस खुंदे हो आटे की छोट छोटी लोहियां बनाकर छोटी छोटी टिक्कियां हम बनाकर तेल के अन्दर तलेंगे इसके लिए हमें फ्लेम मीडियम रखनी है और प्लेक को पहले से ही गरम करना है देखिए कितने अच्छी टिक्या बन रही हैं आप इस टिक्यों को चाय के साथ किसी भी समय ले सकते हैं इन्हें हल्का सुनहरी होने तक फ्राई कर लेना है त्यार है हमारे चावल का टेस्टी नाश्ता थेंक यू प्लीज इसे लाइक करें